हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल परमात्मा पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम जानेंगे खोरदेश जी के साथ ऐसी कौन सी घटना घटी जिससे वो आश्चर्यजनक रह गई। पड़ोस में रहने वाली श्रीमती दस्तूर ने खोरदेश और रूमी जी को एक हैरत अंगेज कहानी सुनाई। श्रीमती दस्तूर की भाभी एक संगीत सभा में गई थी। मध्यांतर के दौरान उन्होंने एक महिला को हाल ही में एक दुर्घटना के मारे गए दो लड़कों के बारे में बातें करते सुना, जो अपने माता पिता को एक संदेश भेजना चाहते थे। इसलिए श्रीमती दस्तूर की भाभी ने उस महिला का फ़ोन नंबर ले लिया। अगले दिन खोरदेश और रूमी जी ने इस महिला से संपर्क किया। उन्होंने उन दोनों को अपने घर आमंत्रित किया। उन महिला ने अपना भाई खोया था। वह श्रीमती कपड़िया नामक एक शक्तिशाली माध्यम द्वारा आयोजित आत्म आह्वान बैठकों के ज़रिए अपने भाई से संपर्क किया करती थी। पर एक बार ऐसे ही अवसर पर दो युवा लड़कों की चीख ने बैठक को बाधित कर दिया। लड़कों ने कहा कि उनकी मृत्यु एक दुर्घटना में हुई है और उनके माता पिता दुख से टूट चुके हैं। वे चाहते थे कि उनके माता पिता को पता चले कि वे जीवात्मा जगत में सुखी हैं और उन्हें इस बारे में चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो दोनों उन्हें देख सकते हैं। श्रीमती कपाड़िया के घर पर आयोजित सामूहिक आत्माहन बैठक में भाग लिया। माध्यम श्रीमती कपाड़िया बीच में बैठी थी और दूसरे लोग उनके चारों ओर बैठे थे। वो एक एक व्यक्ति के पास जाकर उन्हें उनके मृत परिजनों से संपर्क करने में मदद कर रही थी। श्रीमती कपाड़िया भावनगरी दंपति के पास पहुँची तो उनके मुँह से पहले शब्द निकले, हेलो मम्मी फोर्ट्स। ऐसा कहकर अक्सर विस्पी अपनी माँ को बुलाया करता था। किसी अजनबी के मुँह से इस तरह के निजी जीवन के सूक्ष्म वाक्य सुनकर खोरदेश और रूमी जी को प्रमाण मिल चुका था कि वो दोनों उनके ही बेटे थे। उनका ईश्वर में दोबारा विश्वास जाग गया। फिर विस्पी और रतु ने अपने माता पिता से कहा कि वे उनसे अकेले में बात करना चाहते हैं। इसलिए इसलिए श्रीमती कपाड़िया ने उन्हें श्रीमती ऋषि नामक एक अन्य माध्यम के बारे में बताया बताया। कुछ दिनों बाद भावनगरी दंपतियों ने श्रीमती ऋषि के ज़रिए अपने बेटों से बात की। उन्होंने कहा, मम्मी पापा, हम विस्पी और रतु हाँ, मरने के बाद कुछ ही मिनटों बाद हम जीवात्मा जगत में पहुँच गए। यह ईश्वर की इच्छा है और वह जानते हैं कि हमारे लिए क्या सबसे बेहतर है। ईश्वर अच्छे हैं। आप हमारे लिए ना रोएँ, ना ही हमारी कमी महसूस करें। हम यहाँ बहुत खुश हैं। हम आपको हर वक्त देख सकते हैं और यहाँ से आपकी देखभाल कर सकते हैं। हम आपसे तब तक संपर्क नहीं कर सकते जब तक आप पूरी तरह से निश्चित और खुश ना हो। आपको एकाग्र एकाग्र होने की क्षमता विकसित करनी होगी। उन्होंने खोरदेश जी से यह भी कहा कि उन्हें पृथ्वी पर रहकर अपने आध्यात्मिक जीवन कार्य को पूरा करना है, अर्थात उन्हें लोगों की मदद करनी है।
और आध्यात्मिक जागरूकता का प्रसार करना है। अगले कुछ महीनों में खोरदेश और रूमी जी ने अपने बेटों की मदद से पूर्ण एकाग्र और शांत होने की क्षमता विकसित कर ली, जिससे उनका अपने बेटों के साथ स्वयं लेखन की विधि द्वारा प्रत्यक्ष संपर्क स्थापित करना संभव हुआ। एक पुस्तक वह पर हल्के हाथ से कलम पकड़ कर रखती थी, मन को संपूर्णतया एकाग्र करती और धीरे धीरे उनके मृत बेटों की आत्माएँ उनके हाथ का उपयोग कर कागज़ पर धीरे धीरे टेढ़े मेढ़े तरीके से कलम चलाती थी। शुरू में केवल लकीरें बनती थी, लेकिन कुछ दिनों के प्रयास के बाद उभरने लगे वह शब्द उभरने लगे, वह मुखर होकर प्रश्न पूछती जिनके उत्तर कागज़ पर लिखे हुए मिलते थे। लड़कों की मृत्यु के बाद कुछ ही दिनों बाद खोरदेश और रूमी जी के सामने एक दुर्भाग्यपूर्ण पारिवारिक समस्या आ खड़ी हुई। उन्हें कानूनी प्रक्रिया का सहारा लेना पड़ा। कुछ वकीलों की सलाह के विपरीत जिनका कहना था कि उन्हें केस नहीं लड़ना चाहिए, खोरदेश और रूमी जी ने उस वकील का चयन किया जिनकी सलाह उनके मृत बेटों ने दूर संदेशक्ति से ज़रिए दी थी। आश्चर्यजनक रूप से विरोधाभासों के विपरीत मुकदमे का फैसला उनके पक्ष में हुआ। यह एक ऐसा, यह इस बात का एक और सबूत था कि भावनगरी दंपति को सचमुच मार्गदर्शन और सुरक्षा प्राप्त थी। खोरदेश और रूमी को अपने बेटों के द्वारा सारी जानकारी प्राप्त हो जाती थी, ऐसे ही नहीं होती थी। हालाँकि उन्होंने भी बहुत कठिन मेहनत करी, अपने आप का दृढ़ निश्चय किया, तब जाके उनको अपने बेटों से वार्तालाप कर पाती थी वो। अब हम आगे जानेंगे कि रतु और विस्पी ने जीवात्मा जगत में होने वाली कौन सी कौन सी बातों के बारे में अपने मम्मी और पापा से जिक्र किया। धन्यवाद दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा।